अभी हालिया दिनों में घुटनों के ऑपरेशन और घुटनों को बदलने की सर्जरी में एक हैरतांगेज तब्दीली सामने आई है। साइंसदानों ने रोबोट मशीन्स के जरिए घुटनों का इलाज तलाश किया। इस सिलसिले में अपोलो स्पेक्ट्रा अस्पताल मुंबई ने पहल की और घुटनों को बदलने की सर्जरी की जदीद तरीन रोबोटिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया और रोज़ा सर्जिकल रोबोट सिस्टम की नकाबपोशाई की है। और इस रोबोटिक टेक्नोलॉजी की नकाबपोशाई बॉलीवुड अदाकार अरबाज़ खान ने की थी। ये खबर अपनी जगह पर बहुत अहम है जो घुटनों और जोड़ों के दर्द में मुब्तला मरीजों को राहत पहुंचाएगी, लेकिन इससे भी बड़ी बात यह है कि इस रोबोटिक सर्जरी की सबसे बड़ी हैसियत उस डॉक्टर को मिली है जिनका ताल्लुक आजमगढ़ से है, जिनका नाम डॉक्टर सफीउद्दीन टी नदवी है और जिनके नाम की मकबूलियत का चर्चा सीनियर जर्नलिस्ट शमीम जयराजपुरी ने अपने Khabaronazar चैनल पर बार बार कर चुके हैं। डॉक्टर सफीउद्दीन टी नदवी MBBS MS, जिन्होंने बहुत कम उम्र में घुटनों की सर्जरी में बहुत नाम कमा लिया है। अपोलो अस्पताल मुंबई में वो बैठे हैं, लेकिन हर महीने की आखिरी दो तारीख में आजमगढ़ जिले के गंभीरपुर थाना हलके के मुजफ्फरपुर बाजार में क्लिनिक पर बैठते हैं और हड्डी के मरीजों की एक बड़ी तादाद जमा हो जाती है। ये बताता है कि आजमगढ़ की सरजमीन आज भी सलाहियतों के लिहाज से मालामाल है और आज भी यहाँ से वो लोग पैदा हो रहे हैं जो आजमगढ़ का नाम मुल्क और बैरून मुल्क में रोशन कर रहे हैं। इसलिए डॉक्टर सफीउद्दीन टी नदवी को पूरे आजमगढ़ की तरफ से मुबारकबाद दिया जाना वाजिब है। आप वीडियो में देख सकते हैं कि पिछले दिनों अपोलो स्पेक्ट्रा अस्पताल मुंबई में बॉलीवुड अदाकार अरबाज़ खान के हाथों रोज़ा सर्जिकल रोबोट सिस्टम की नकाबपोशाई के दौरान रोबोटिक सर्जन डॉक्टर सफीउद्दीन टी नदवी उनके पास खड़े नजर आ रहे हैं।